नूरपुर में स्योहारा रोड स्थित आर आर पब्लिक स्कूल में C L Gupta eye institute Moradabad के तत्वाधान में आयोजित निशुल्क नेत्र चिकित्सा जांच शिविर का आयोजन किया गया। C L Gupta eye institute की तरफ से आयोजित तीन दिवसीय निशुल्क नेत्र चिकित्सा शिविर में वरिष्ठ चिकित्सक आफरीन सलीम के नेतृत्व में मीनाक्षी शर्मा, सृष्टि शर्मा, नेहा शर्मा, पूनम आदि चिकित्सकों ने विद्यालय के एक हजार दो सौ चौंसठ छात्र छात्राओं की आंखों की जांच की गई और देखभाल के सुझाव दिए गए। शिविर में छात्रों की आंखों में देखने की क्षमता की जांच के दौरान जिन छात्रों में जो दृष्टिदोष पाया गया, उसको उसी हिसाब से चश्मा का सुझाव देते हुए उनके लिए लेंस नंबर की जानकारी दी गई। इस अवसर पर विद्यालय के प्रधानाचार्य प्रणय मनु गुप्ता ने कहा कि इस शिविर का मूल उद्देश्य समय समय पर छात्रों को नेत्र समस्या से किसी प्रकार की कोई समस्या न हो, इसके प्रति जागरूक करना है, क्योंकि आंखें मानव के लिए अमूल्य धरोहर होती है, इसकी देखभाल करना हम सबका परम कर्तव्य है। वरिष्ठ चिकित्सक आफरीन सलीम ने कहा कि अधिकांश बच्चों की आंखों में एलर्जी और धूल मिट्टी से संक्रमण पाया गया। उन्होंने कहा कि ऑनलाइन शिक्षा के दौरान बच्चों में अधिक मोबाइल के प्रयोग से हल्का संक्रमण पाया जा रहा है और मौसम बदलाव से भी आंखों में एलर्जी भी पाई गई है। चिकित्सक की सलाह पर ली गई सामान्य दवाओं से दो तीन दिन में ठीक हो जाता है। हालांकि सतर्क रहना बेहद जरूरी है। इस अवसर पर टीकम सिंह, सुभाष चंद्रा, जीवन सिंह, गौरव चौहान, शाहीन परवीन, कुसुमलता, रूपा रानी, रंजना चौहान, शिल्पी अग्रवाल, शैलेंद्र कौर, प्राची चौहान, दिव्या कौशिक, स्वाति यादव, कपिल बब्बर, गीता यादव आदि का सहयोग रहा। Bureau report.